सभी को नमस्कार। आ गए अपनी क्लास में। डीजल थ्योरी शुरू करें तो फिर। डीजल की थ्योरी टॉपिक चल रहा था अपना क्या, four stroke diesel engine working principle. मैंने आपको बता दिया था डीजल इंजन का क्लासिफिकेशन आपको बता दिया गया है, ठीक है। इंजनों का क्लासिफिकेशन आपको बता दिया गया है। इंजन के जो कंपोनेंट होते हैं, कौन कौन से भाग होते हैं, उसके बारे में अपन ने पढ़ लिया है, ठीक है। अब अपन जो नेक्स्ट टॉपिक शुरू करेंगे वो इंजन के जो कंपोनेंट होते हैं, वो हर एक कंपोनेंट के बारे में अपने को डिटेल स्टडी करनी है, ठीक है। करें शुरू। तो सबसे पहला जो अपन कंपोनेंट ले रहे हैं वो अपन ले रहे हैं वाल्व। इंजन के जो वाल्व होते हैं वो दिखाई दे रहा है? नहीं दे रहा होगा। वाल्व, इंजन वाल्व, ठीक है, दिखाई दे रहा है प्रॉपर तरीके से या नहीं? दूसरा कलर चेंज करें। अब प्रॉपर है, चलो ठीक। इंजन वाल्व के बारे में अपन पढ़ेंगे। अब सबसे पहले तो अपने को जब कोई भी टॉपिक पढ़ेंगे अपन, कोई भी इंजन का कंपोनेंट पढ़ेंगे, सबसे पहले अपने को क्या पता होना चाहिए, उसका मटेरियल पता होना चाहिए, उसकी धातु पता होनी चाहिए। जैसे इंजन वाल्व है तो वाल्व के आप बारे में आपसे पूछ ले कि भाई वाल्व होते हैं दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? एक होता है इनलेट वाल्व वाल्व और दूसरा कौन सा होता है एग्जॉस्ट वाल्व। एग्जॉस्ट वाल्व, दो प्रकार के वाल्व होते हैं, इनलेट वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व। इनलेट वाल्व का क्या कार्य होता है कि आपका जो भी कंबक्शन चैम्बर है उसके अंदर फ्रेश चार्ज को भेजना, ठीक है। एग्जॉस्ट वाल्व का क्या कार्य होता है, आपकी जो जली हुई गैसें हैं उनको क्या करना, बाहर निकालना। कंबक्शन चैम्बर से उनको क्या करना होता है, बाहर निकालना होता है। तो जो आपका इनलेट वाल्व बना हुआ होता है, इसका मटेरियल जो होती है, धातु होती है, वो आपको ध्यान रखनी है। इनलेट वाल्व जो होता है वो किसका होता है, निकिल chromium chromium steel. Inlet valve आपका बना होता है निकिल क्रोमियम स्टील, ठीक है। इसी तरीके से आपको क्या एग्जॉस्ट वाल्व का जो मटेरियल होता है, धातु होती है, वो याद रखनी है। किसका बना होता है exhaust valve? Silicon chromium steel. अब ये दोनों अलग अलग मटेरियल के धातु के क्यों बने हुए होते हैं? क्योंकि इनलेट वाल्व होता है उसमें फ्रेश चार्ज आता रहता है, ठीक है, तो वो उतना गर्म नहीं हो पाता है। लेकिन एग्जॉस्ट वाल्व जो होता है उसमें से कंटिन्यू जली हुई गैसें जो होती है वो क्या निकलती है, बाहर निकलती है, इसलिए उसका टेम्परेचर जो तापमान होता है वो क्या होता है, अधिक होता है। इसलिए इसको अधिक मजबूत धातु से बनाना पड़ता है जो अधिक टेम्परेचर और प्रेशर दोनों को सहन कर सके। इसलिए इसको सिलिकॉन क्रोमियम स्टील से बनाया जाता है, जबकि जो इनलेट वाल्व होता है उसको निकिल क्रोमियम स्टील से बनाया जाता है, ठीक है। ये इसका मटेरियल होगी, धातु हो गई। उसके बाद वाल्व के फंक्शन, वाल्व क्या क्या कार्य करता है, कार्य क्या क्या करता है वाल्व। वाल्व जो होता है सबसे पहले तो क्या कार्य करता है वाल्व, आपका जो कंबक्शन चैम्बर होता है, दहन कक्ष होता है, उसको सील करने का कार्य करता है। यानी दहन कक्ष को, दहन कक्ष को सील करने का कार्य करता है। यानी उसमें से जो आपका फ्यूल है या गैसें हैं वो उससे बाहर नहीं निकले, तो उनको सील करने का कार्य कौन करते हैं, आपके वाल्व करते हैं। ये इसका पहला फंक्शन हो गया, पहला कार्य हो गया। दूसरा फंक्शन, दूसरा फंक्शन क्या होता है, आपका जो इनलेट वाल्व है वो फ्रेश चार्ज, फ्रेश चार्ज यानी जो आपका फ्यूल होता है या एयर जा रही है उसको फ्रेश चार्ज बोलते हैं, ठीक है। फ्रेश चार्ज को दहन कक्ष में प्रवेश करवाता है, दहन कक्ष में प्रवेश करवाता है, ठीक है। और ये कौन करता है, आपका इनलेट वाल्व जो होता है उसका कार्य होता है दहन कक्ष में उसको प्रवेश करवाना फ्रेश चार्ज को, ठीक है। इसके अलावा जली हुई गैसों को दहन कक्ष से बाहर निकालता है, जली हुई गैसों को दहन कक्ष से कक्ष से बाहर निकालना।
ये तीन बेसिक फंक्शन होते हैं वाल्व के आपके। पहला कार्य क्या हो गया, कंबक्शन चैम्बर को सील करना, ऊपर से क्या करना, उसको सील करना कि जो गैसें या चार्ज है वो बाहर नहीं निकले। दूसरा, कंबक्शन चैम्बर के अंदर फ्रेश चार्ज, दहन कक्ष के अंदर फ्रेश चार्ज को प्रवेश करवाना। और तीसरा कार्य क्या हो गया आपका, जली हुई जो गैसें होती है उनको क्या करना, दहन कक्ष से बाहर निकालना। तो ये तीन प्रमुख कार्य होते हैं आपके वाल्व के, ठीक है। अब वाल्व होता कैसा है, दिखाई कैसा देता है, कौन कौन से इसके भाग होते हैं, इसके बारे में भी थोड़ा बहुत आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो अब अपन देखते हैं वाल्व कैसा दिखाई देता है, कि कौन कौन से भाग होते हैं। तो वाल्व के भाग, वाल्व के भाग, वाल्व के भाग, वाल्व के कौन कौन से भाग होते हैं, इसके बारे में अपन पढ़ेंगे। आजकल जो वाल्व यूज हो रहे हैं ये पोपेट टाइप का वाल्व यूज हो रहा है ऑटोमोबाइल के अंदर। जो वाल्व का टाइप है वो है पोपेट टाइप। पोपेट टाइप का वाल्व ही यूज हो रहा है आजकल ऑटोमोबाइल के सेक्टर में। पोपेट प्रकार का जो वाल्व होता है वो ही क्या हो रहा है आपका यूज होता है, ठीक है। अब इसके कौन कौन से भाग होते हैं, देखो सबसे पहले क्या होता है, इसका हेड होता है, यहाँ पे इसमें एक खांचा कटा हुआ होता है जिसे ग्रूव बोलते हैं, ठीक है। ऐसा कुछ दिखाई देने में आपको वाल्व दिखाई देता है, ठीक है। ये ग्रूव कटा हुआ है, खांचा कटा हुआ है, ग्रूव, ग्रूव खांचा, ठीक है। तो हिंदी में बोलते हैं खांचा, इसमें क्या लगाता है, वाल्व फिट बैठता है, ठीक है। ये वाला जो भाग होता है इसको बोलते हैं टिप। क्या बोलते हैं इसको, टिप। यही जो होती है आपकी जो कैमशाफ्ट होती है उससे क्या करती है, टकराती है और वाल को खोलने और बंद करने का कार्य करती है, ये टिप होती है। ये वाली जो नली दिखाई दे रही है आपको, ये जो नली होती है, ये वाली नली को बोलते हैं स्टेम।
स्टेम बोलते हैं इसको, ठीक है। ये वाला जो पार्ट होता है सबसे ऊपर का ही ऊपर का, इसको बोलते हैं हेड। क्या बोलते हैं इसको? हेड, ठीक है। हेड के नीचे जस्ट ये वाला जो पार्ट होता है इसको बोलते हैं फेस, ठीक है। और ये वाला जो पार्ट बच गया जिससे जुड़ी हुई होती है इसको बोलते हैं नेक, एक गर्दन आपकी, ठीक है। और हेड और फेस के बीच में जो जगह बच रही है ये वाली, इसको बोलते हैं मार्जिन। तो ये कंपोनेंट होते हैं वाल्व के, भाग होते हैं ये वाल्व के। देखो सबसे पहले इजी तरीका है बिल्कुल समझने का, बिल्कुल ही आसान तरीका है। इस तरीके से समझो। सबसे पहले अपना ऊपर क्या है? हेड, वाल्व का ऊपर क्या है? हेड, ठीक है। उसके बाद अपने क्या आता है? फेस, ये क्या आ गया यहाँ पे भी फेस, ठीक है। दोनों के बीच जो जगह है इसको ध्यान रखना है, मार्जिन बोलते हैं, ठीक है। फेस के बाद नीचे अपनी क्या आई? नेक, गर्दन, तो वाल के भी ये क्या है? नेक है, गर्दन है। उसके बाद ये क्या आ गई अपना? स्टेम आ गया, ठीक है। ये अपना स्टेम आ गया, ये ग्रू आ गया और ये टिप आ गई। तो इस तरीके से आपको वाल्व के जितने भी कंपोनेंट होते हैं, नाम होते हैं, ये आपको ध्यान रखने हैं वाल्व के, ठीक है। तो अभी अपन ने देखो वाल्व के बारे में पढ़ा है, वाल्व का जो भाग होते हैं कौन कौन से होते हैं, ठीक है, वाल्व किस पदार्थ का बना हुआ होता है और वाल्व का फंक्शन क्या है, ये तीनों चीजें अभी अपन ने पढ़ ली है। अब अपन चलते हैं नेक्स्ट आगे। आगे क्या आता है, आगे एक इंपॉर्टेंट चीज आती है वाल्व टाइमिंग डायग्राम, जहां से आपके कंपटीशन एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बनता ही बनता है। यहां से यदि ये पूछेगा तो ज्यादा से ज्यादा क्या पूछ लेगा आपसे कि वाल्व जो होता है वो किस पदार्थ का बना होता है, इनलेट वाल्व का क्या कार्य होता है, एग्जॉस्ट वाल्व का क्या कार्य होता है, ठीक है, दहन कक्ष में फ्रेश चार्ज को पहुंचाने का काम कौन करता है, ठीक है, जली हुई गैसों को बाहर निकलने का काम कौन करता है, ठीक है। वाल्व के नाम नहीं पूछेगा आपसे कोई भी एग्जाम के अंदर, ठीक है। ठीक है, तो अभी अपन क्या पढ़ेंगे, valve timing diagram. Valve timing diagram, ठीक है। वाल्व टाइमिंग डायग्राम में क्या होते हैं, दो प्रकार के वाल्व टाइमिंग डायग्राम होते हैं। और वाल्व टाइमिंग क्या होता है कि वाल्व कब खुलेगा, कहाँ बंद होगा, क्रैंक के कितने घूर्णन पे खुलेगा, कितने पे नहीं खुलेगा। अब एक चीज बताओ, अपना जो आईसी इंजन होता है, फोर स्ट्रोक आईसी इंजन जो होता है, उसके अंदर क्रैंक शाफ्ट के कितने रोटेशन के ऊपर, ठीक है, एक बार वाल्व खुलता है, या एक जो चक्कर होता है उसके अंदर क्रैंक शाफ्ट कितनी घूमती है?
नहीं पता। दो बार मैंने आपको लिखवाया भी था और आपको ये चीज़ बताई भी थी मैंने आपको, क्या कि आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है हमेशा, यहाँ पे ही नहीं हमेशा। पिस्टन, आपकी जो पिस्टन होती है वो, उसके बाद आपकी क्रैंक होती है ये, और उसके बाद एक होती है आपकी कैमशाफ्ट। तो एक साइकिल जो होता है, एक चक्र जो होता है आपका, चार स्ट्रोक इंजन के अंदर चार स्ट्रोक मिलके एक चक्र को पूरा करते हैं। कौन कौन से? सक्शन, कंप्रेशन, पावर और एग्जॉस्ट। ठीक है, इस एक साइकिल के दौरान कैमशाफ्ट एक चक्कर लगाती है, यानी एक बार क्या करती है, घूमती है, रोटेशन करती है। आपकी क्रैंक है वो दो चक्कर लगाती है एक साइकिल के दौरान, और आपकी जो पिस्टन होती है वो चार चक्कर लगाती है। तो ये हमेशा ध्यान रखना, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस पूछा जाता है। क्या पूछा जाता है? कैम की तुलना में पिस्टन की गति होगी। अब बताओ कैम की तुलना में पिस्टन की गति कितनी हो गई? चार गुना। इसी तरीके से क्या पूछ सकता है आपको, इसका रिवर्स उल्टा पूछ सकता है कि पिस्टन की तुलना में कैम की गति कितनी होती है, तो एक बटे चार गुना। ठीक है, ऐसे ही कैम की तुलना में क्रैंक की गति कितनी होती है, तो दो गुनी कैम की तुलना में। लेकिन यदि आपसे पूछ ले क्रैंक की तुलना में कैम की गति कितनी होती है, तो कितनी हो जाएगी आपकी? आधी, एक बटे दो गुनी। ठीक है, तो ये चीज आपको हमेशा ध्यान रखनी है। ठीक है, तो अपन सबसे पहले पढ़ेंगे सैद्धांतिक वाल्व टाइमिंग डायग्राम। सैद्धांतिक यानी प्रैक्टिकली, थ्योरेटिकली, सॉरी थ्योरेटिकली सैद्धांतिक वाल्व टाइमिंग डायग्राम। अब इसके लिए आपको क्या आना चाहिए, जो मैंने आपको engine four stroke diesel engine की जो कार्य प्रणाली बताई थी ना, वो आपको आनी चाहिए। यदि आपको उसकी कार्य प्रणाली नहीं आएगी तो फिर आपको ये टॉपिक वाल्व टाइमिंग डायग्राम वाला टॉपिक भी आपको समझ में नहीं आएगा। ठीक है, इसलिए जो पीछे पढ़ाते हैं वो टॉपिक क्या होते हैं, लिंक रहते हैं एक दूसरे से, तो थोड़ा बहुत पढ़ा करो, पीछे वाला भी जो है वो पढ़ा करो। डायरेक्ट आप कहो कि इस क्लास में और डायरेक्ट आप समझ लो कि वाल्व टाइमिंग डायग्राम क्या होता है, तो ये पॉसिबल नहीं है। उसके लिए आपको इंजन की कार्य प्रणाली जो होती है, मैंने बताया था चार स्ट्रोक होते हैं, पहला स्ट्रोक में क्या होता है, दूसरे में क्या होता है, तीसरे में क्या होता है, चौथे में क्या होता है, तो वो पहले आपको पूरा पता होनी चाहिए, तभी आपको ये डायग्राम समझ में आएगा। देखो ये आपकी हो गई क्या, क्या होता है उसके अंदर? एक होता है आपका टीडीसी, दूसरा क्या होता है आपका BDC, top dead centre bottom dead centre, ऊपरी निष्क्रिय बिंदु निचला निष्क्रिय बिंदु, ठीक है। अब क्या होता है, जब पहला स्ट्रोक लगता है, सक्शन स्ट्रोक लगता है, तो पिस्टन कहां से कहां चलता है आपका? टीडीसी से चलता है और कहां पे? बीडीसी पे। और इनलेट वाल्व जो होता है वो क्या हो जाता है? ओपन हो जाता है। कौन सा वाल्व ओपन हो जाता है आपका? इनलेट वाल्व जो होता है, यानी यहां पे inlet valve open, IVO, inlet valve क्या हो गया आपका? ओपन हो गया, ठीक है। और जैसे ही पिस्टन बीडीसी पे पहुंचती है तो यहां पे क्या हो गया आपका? इनलेट वाल्व क्लोज, यानी बीडीसी पे पहुंचते ही इनलेट वाल्व क्या हो गया आपका? क्लोज हो गया। ये कौन सा स्ट्रोक था? सक्शन स्ट्रोक था। ये कौन सा स्ट्रोक था आपका? सक्शन स्ट्रोक था। उसके बाद क्या होगा? उसके बाद चलो भाई कंप्रेशन होगा। क्या होगा उसके बाद? कंप्रेशन होगा। कंप्रेशन के दौरान दोनों वाल्व बंद रहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कंप्रेशन हो गया आपका, ठीक है। उसके बाद तीसरा कौन सा होता है आपका? बताओ, तीसरा कौन सा होता है आपका? पावर। तो पावर स्ट्रोक के दौरान भी दोनों वाल्व क्या रहते हैं आपके? बंद रहते हैं। पावर स्ट्रोक के दौरान भी क्या रहते हैं आपका? दोनों वाल्व बंद होते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या हो जाता है? फ्यूल इंजेक्शन स्टार्ट, यानी आपका जो फ्यूल है वो अंदर जाना क्या कर देता है? प्रवेश करना शुरू हो जाता है, इसलिए मैंने लिख दिया है फ्यूल इंजेक्शन स्टार्ट, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, क्या होगा उसके बाद? उसके बाद आपका एग्जॉस्ट वाल्व ओपन हो जाएगा। चौथा स्ट्रोक क्या होता है आपका? चौथा स्ट्रोक एग्जॉस्ट स्ट्रोक, इस दौरान क्या हो जाएगा यहाँ पे? Exhaust valve open, exhaust valve क्या हो गया? ओपन हो गया, ठीक है। और यहाँ पे आके क्या हो जाएगा आपका? Exhaust valve close, exhaust valve close, ठीक है। ये जो टर्म्स है ये मैं आपको लिखवा दूंगा, इनका फुल मीनिंग भी लिखवा दूंगा। देखो पहली टर्म्स जो मैंने यूज की वो क्या यूज करी है, क्या यूज करी है? I V O. दूसरी टर्म्स क्या की है? I P T. तीसरी टर्म्स क्या यूज की है? F I S, F I S.
ठीक है, चौथी टर्म्स क्या यूज की है मैंने, ई वी ओ। पांचवी टर्म्स क्या यूज की है, ई वी सी। ठीक है, और टीडीसी और बीडीसी का मतलब आपको पता होना चाहिए। टीडीसी पहले भी बता चुका हूं काफी बार। टीडीसी, टीडीसी का मतलब होता है टी का मतलब टॉप, डी का मतलब डेड और सी का मतलब सेंटर। यदि हिंदी में कोई लिखना चाहता है इसको तो ऊपरी निष्क्रिय बिंदु, ऊपरी निष्क्रिय बिंदु। और बीडीसी का मतलब, बीडीसी, बीडीसी का मतलब होता है bottom dead centre, bottom dead centre. यदि हिंदी में बात करें तो निचला निष्क्रिय बिंदु, TDC top dead centre, BDC bottom dead centre, ऊपरी निष्क्रिय बिंदु और निचला निष्क्रिय बिंदु। ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक? चलो आगे चलते। अब इनकी फुल फॉर्म बता देता हूं। इनलेट वाल्व ओपन, इसकी फुल फॉर्म होगी इनलेट वाल्व ओपन, यानी इनलेट वाल्व क्या हो गया, खुल गया। इसकी इनलेट वाल्व क्लोज। ठीक है, FIS fuel injection start, fuel injection start हो गया आपका भाई यहाँ पे। ठीक है, इसके बाद exhaust valve close, exhaust valve open, और नीचे ईवीसी का एग्जॉस्ट वाल्व क्लोज। ठीक है, तो ये तो था आपका वाल्व टाइमिंग डायग्राम, कौन सा, सैद्धांतिक वाला। लेकिन वास्तव में एक्चुअल में ऐसा नहीं होता है। तो फिर भाई एक्चुअल में कैसा होता है? एक्चुअल में ऐसा नहीं होता है, तो फिर एक्चुअल में होता कैसा है बताओ। अब वो देखते हैं कि एक्चुअल में अपना जो डीजल इंजन होता है उसमें वास्तव में कैसे वो काम करता है और वाल्व कब ओपन होता है और वाल्व कब क्या होता है आपका क्लोज होता है। ठीक है, इसमें एक चीज और लिख लेना आप लोग, यहाँ पे लिखना चाहो तो ये जो पहला स्ट्रोक था ये कौन सा था आपका, स्ट्रोक का नाम लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो यहाँ पे। ठीक है, ये कौन सा था आपका, ये वाला स्ट्रोक था सक्शन।
ठीक है, ये वाला कौन सा था? कंप्रेशन। ठीक है, ये वाला कौन सा था आपका? पावर। और ये लास्ट में कौन सा बच गया? एग्जॉस्ट। तो ये चारों आपके क्या थे? स्ट्रोक थे, सेक्शन, सेक्शन, कंप्रेशन, पावर और एग्जॉस्ट। ये चारों आपके क्या हो गए? स्ट्रोक हो गए इसके अंदर। ये था क्या? सैद्धांतिक वाल्व टाइमिंग डायग्राम। अब अपन पढ़ेंगे practically. Practically practically diesel engine, diesel engine का valve timing diagram, diesel engine का प्रैक्टिकली वाल्व टाइमिंग डायग्राम। ठीक है, कि प्रैक्टिकली कैसा होता है, वास्तव में होता कैसे है डीजल इंजन के अंदर। ठीक है, तो एक्चुअल में क्या होता है, वास्तव में होता क्या है, वही सेम चीजें हैं अपनी। तो चलो इसी से ले लेते हैं। ये अपना क्या था? टीडीसी। ये क्या है अपना? ये हो गया अपना टीडीसी। ये क्या हो गया अपना? बीडीसी। अब एक्चुअल में डीजल इंजन में क्या होता है कि जब सक्शन स्ट्रोक शुरू होता है तो उससे कुछ टाइम पहले ही क्या कर दिया जाता है, वाल्व को खोल दिया जाता है। जब सक्शन स्ट्रोक आपका शुरू होगा उससे कुछ टाइम पहले ही आपके वाल्व को क्या कर दिया जाता है, खोल दिया जाता है। अब कब खोल दिया जाता है वाल्व को, कब खोल दिया जाता है, कब बंद किया जाता है, देखो क्या होता है। एक्चुअल में क्या होता है, जब आपका सक्शन स्ट्रोक स्टार्ट होता है, जब आपका सक्शन स्ट्रोक जो होता है वो स्टार्ट होता है, शुरू होता है, उससे कितने डिग्री पहले, ये मान लो आपका सेंटर पॉइंट हो गया, ठीक है, तो उससे 25 डिग्री पहले, 25 डिग्री पहले ही आपका क्या कर दिया जाता है, वाल्व को खोल दिया जाता है। कितनी देर पहले? 25 डिग्री पहले। ये मैं लिख देता हूं यहाँ पे आपका 25 डिग्री।
25 डिग्री पहले ही आपका क्या कर दिया जाता है, वाल को खोल दिया जाता है और बाद तक खुला रखा जाता है इसको। कितने बाद तक खुला हुआ रखा जाता है इसको? आपके इसको रखा जाता है 30 डिग्री बाद तक इसको खुला रखा जाता है, यानी यहां तक इसको क्या रखा जाता है, खुला हुआ रखा जाता है। कितने डिग्री तक? 30 डिग्री बाद तक, 30 डिग्री। ये कौन सा स्ट्रोक चल रहा है आपका? सक्शन स्ट्रोक चल रहा है। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं कि जो वाल्व है वो क्रैंक शाफ्ट के कितने रोटेशन तक खुला रहा? कि भाई जो इनलेट वाल्व होता है वो क्रैंक शाफ्ट के कितने डिग्री घूर्णन तक खुला हुआ रहता है? या डायरेक्ट आपसे एग्जाम में पूछ लेगा कि डीजल इंजन में इनलेट वाल्व को कितने टाइम पहले खोल दिया जाता है, सक्शन स्ट्रोक के कितने टाइम बाद पहले खोल दिया जाता है, या सक्शन स्ट्रोक के कितने टाइम बाद तक खुला रहता है। यहां से आपका क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो देखो 30 डिग्री पहले, 25 डिग्री पहले तो क्या हो गया था, खुल गया था, यानी 25 डिग्री पहले ये आपका वाल्व क्या हो गया था, ओपन हो गया था, ठीक है। उसके बाद 180 डिग्री का ये हो गया, ये वाला जो पार्ट हो गया, प्लस में 180 डिग्री, और प्लस में कितनी देर बाद तक खुला है, 30 डिग्री बाद तक खुला है, तो प्लस में 30, कितना हो गया टोटल, 235 डिग्री। यानी क्रैंक शाफ्ट के 235 डिग्री घूर्णन तक जो आपका इनलेट वाल्व होता है वो क्या रहता है, खुला हुआ रहता है डीजल इंजन के अंदर, ठीक है। उसके बाद कौन सा स्ट्रोक शुरू हुआ बताओ? उसके बाद आपका दूसरा स्ट्रोक शुरू हो गया कौन सा, कंप्रेशन। तो कंप्रेशन चलता रहेगा, ये कंप्रेशन में वाल्व का कोई लेना देना नहीं है। तो ये आ गया आपका कंप्रेशन। अब कंप्रेशन आ गया, अब क्या होगा यहाँ पे देखो, पावर स्ट्रोक शुरू होगा। कौन सा स्ट्रोक शुरू होगा, पावर स्ट्रोक। लेकिन पावर स्ट्रोक के शुरू होने से कुछ टाइम पहले, यानी पावर स्ट्रोक जब शुरू होगा तो उससे कुछ टाइम पहले, कुछ टाइम पहले, ये लो कुछ टाइम पूरा ही गया, पूरा कर देते हैं एक बार, ठीक है। कुछ टाइम पहले, कितने टाइम पहले, 5 डिग्री पहले, कितने टाइम पहले, 5 डिग्री पहले आपका, ये कितना है आपका, 5 डिग्री है ये।
ये पाँच डिग्री है। पाँच डिग्री पहले ही क्या कर दिया जाता है, आपका फ्यूल का जो इंजेक्शन होता है ना, वो क्या कर दिया जाता है, स्टार्ट कर दिया जाता है। यानी फ्यूल इंजेक्ट करवाना क्या कर दिया इसके अंदर, स्टार्ट कर दिया गया है। ठीक है, उसके बाद क्या होता है आपका, कब तक इंजेक्ट रहता है ये, ये आपका रहता है 25 डिग्री तक। टोटल कितना हो गया, 25 डिग्री प्लस 5 डिग्री कितना हो गया, 30 डिग्री तक आपका फ्यूल का जो इंजेक्शन होता है वो चलता रहता है। यानी इसमें फ्यूल की जो सप्लाई होती है वो क्या रहती है आपकी, चलती रहती है। ठीक है, अब उसके बाद क्या शुरू होगा आपका लास्ट स्ट्रोक, कौन सा, एग्जॉस्ट। तो एग्जॉस्ट स्ट्रोक के दौरान भी ऐसा ही कुछ होता है कि जो आपका एग्जॉस्ट वाल्व होता है ना, उसको क्या किया जाता है, कुछ टाइम पहले ही खोल दिया जाता है। एग्जॉस्ट वाल्व को कुछ टाइम पहले ही आपका क्या कर दिया जाता है, ओपन कर दिया जाता है। अब कितने टाइम पहले ओपन कर दिया जाता है ये देखते हैं अभी आप। उसको क्या किया जाता है, आपका एग्जॉस्ट वाल्व जो होता है उसको एक्चुअल में 40 डिग्री पहले, कितने डिग्री है ये आपका, 40 डिग्री पहले ही इसको क्या कर दिया जाता है, सॉरी 45 डिग्री, 45 डिग्री, 45 डिग्री पहले ही इस वाल्व को क्या कर दिया जाता है, आपको ओपन कर दिया जाता है। तो कंप्लीट कर लेते हैं एक बार। ठीक है, तो कितने डिग्री पहले ही ओपन कर दिया जाता है इसको, 45 डिग्री पहले ही इसको क्या कर दिया जाता है, ओपन कर दिया जाता है 45 डिग्री। ठीक है, 45 डिग्री पहले ही ओपन कर दिया गया है और कितने तक चलता रहता है ये आपका 5 डिग्री बाद तक चलता रहता है। कितने डिग्री बाद तक चलता रहता है, 5 डिग्री। ये 5 डिग्री बाद तक क्या रहता है, ये चलता रहता है। इसका नाम है 5 डिग्री, यहाँ तक ये चलता रहता है। तो ये है आपका एक्चुअल में वाल्व टाइमिंग डायग्राम। अब मैं आपसे पूछूं कि एग्जॉस्ट वाल्व कितने डिग्री तक खुला रहा, बताओ। एग्जॉस्ट वाल्व जो है आपका टोटल कितने डिग्री तक खुला हुआ रहता है, बताओ। तो एग्जॉस्ट वाल्व देखो 45 डिग्री पहले खुल गया, प्लस 180 डिग्री वो चल रहा है और प्लस 5 डिग्री बाद तक क्या रहा, ये खुला रहा। तो कितना हो गया, 50 जोड़ दो, तो कितना हुआ? पंद्रह ये हो गया, कितना हो गया? साठ, एक दो सौ चालीस, दो सौ चालीस टोटल हो गया है आपका, ठीक है। तो इन चीज़ों का क्या रखना है आपको, प्रैक्टिकली जो डीजल इंजन का है वो क्रैंक शाफ्ट के कितने रोटेशन तक घूमता खुला रहता है, 240 डिग्री तक खुला हुआ रहता है, ठीक है। 45 डिग्री पहले खुल जाता है और 15 डिग्री बाद तक क्या रहता है, खुला हुआ रहता है, ठीक है। ऐसे ही <coughs> सॉरी ऐसे ही क्या है आपका जो इनलेट वाल्व होता है ये 25 डिग्री पहले खुल जाता है और 30 डिग्री बाद तक क्या रहता है, खुला हुआ रहता है। फ्यूल का जो इंजेक्शन है वो पावर स्ट्रोक शुरू होता है उससे 5 डिग्री पहले क्या कर दिया जाता है, इंजेक्ट करवाना शुरू कर दिया जाता है और पावर स्ट्रोक चलता रहता है उसके 25 डिग्री तक क्या किया जाता है, इंजेक्ट इंजेक्शन चालू रहता है फ्यूल का, ठीक है। तो ये और चीज़ और मैं लिख देता हूँ, इनलेट वाल्व ओपन, ये क्या था आपका, इनलेट वाल्व यहाँ पे ओपन हो गया, ठीक है। यहाँ पे आके क्या हो गया, इनलेट वाल्व क्लोज, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया, फ्यूल इंजेक्शन स्टार्ट, यहाँ पे क्या हो गया, फ्यूल इंजेक्शन क्लोज, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ, एग्जॉस्ट वाल्व ओपन, और यहाँ पे लास्ट में क्या हुआ, एग्जॉस्ट वाल्व क्लोज, ठीक है। लिख दिया है सारी चीज, inlet valve open, inlet valve close. और थोड़ी देर पहले ही मैंने इनकी फुल फॉर्म लिखवाई थी, IVC inlet valve close, FIS fuel injection start, FIC fuel injection close, ठीक है, और एग्जॉस्ट वाल्व क्लोज ईवीसी, ठीक है, और ईवीओ एग्जॉस्ट वाल्व ओपन। तो ये था आपके इंजन का वाल्व टाइमिंग डायग्राम। आ गया समझ में? बताओ कोई दिक्कत है तो? कोई दिक्कत नहीं है, चलो तो ठीक है, फिर बाद में करते हैं।